हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs 27 और 28 ऑफ December के। मुझे पता है आप लोग वेट कर रहे थे कल वीकली Current Affairs की, तो वो कल अपलोड हो जाएंगे क्योंकि संडे को कुछ फैमिली इश्यूज की वजह से मैं अपलोड नहीं कर पाया। तो ट्यूसडे को यानी कि कल जो है वो अपलोड हो जाएंगे। आज हम डिस्कस करेंगे 27 और 28 ऑफ December का Current Affairs. और गाइस यहाँ पे आप दो बेस्ट इमेजेस देख रहे हो, लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे 9 से 10 बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं, तो ध्यान से सुनियो और बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक दो चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि आप हमारी अफेयर्स क्लाउड के जो Current Affairs की सब्सक्रिप्शन है वो बाय कर सकते हैं। किस तरह से बाय कर सकते हैं उसके दो मेथड रहते हैं। एक तो आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं जो है AffairsCloud.com/current affair, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक गिवन है, उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो सीधा ही आप सब्सक्रिप्शन एरिया में पहुंच जाएंगे। लेकिन आप सब्सक्राइब क्यों करें और आपको क्या मिलेगा उसके अंदर, आपको मिलेगी डेली पीडीएफ जो कि हम ईमेल के थ्रू आपको भेजते हैं, तो उसमें वो अपडेट हो जाता है। उसी लिंक को आप दोबारा दोबारा क्लिक करके डेली देख सकते हैं। तो डेली पीडीएफ में आपको दो तरह की पीडीएफ मिला करेंगी, एक थ्योरेटिकल Current Affairs होंगे, एक जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर की फॉर्मेट में उसी दिन के Current Affairs आपको मिलेंगे। नेक्स्ट वीकली पीडीएफ होगा, बहुत ही अच्छा है क्योंकि वीक वाइज आप क्वेश्चंस को जो है वो रिवाइज कर सकते हो। वीकली टेस्ट होगा, अपनी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करने के लिए ये बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है, तो हम वीकली टेस्ट भी प्रोवाइड करते हैं ताकि आप इसको अपने आप को इवेल्युएट कर सको। जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन जो हमारा रहता है वो है मंथली पीडीएफ का, क्योंकि अलग अलग स्टूडेंट्स के लिए हम इसके ऊपर फोकस करते हैं और हम आपको पांच तरह की पीडीएफ्स प्रोवाइड करते हैं। पहली पीडीएफ होगी स्टडी पीडीएफ, जिसमें हम आपको पूरे साल के और पूरे मंथ के हम पूरा का पूरा कंपाइलेशन रखते हैं। ये मंथली है तो मतलब मंथ के हम ईयरली भी कंपाइलेशन आपको प्रोवाइड करते हैं, तो थ्योरेटिकल Current Affairs होंगे। Next question and answer format में होगा, मतलब जो भी थ्योरेटिकल Current Affairs है उसको क्वेश्चन एंड आंसर में कन्वर्ट करके हम आपको प्रोवाइड करते हैं ताकि उसको याद जो है वो लंबे समय तक रखा जा सके। पॉकेट पीडीएफ होगा, नाम से पता लग रहा है कि आप क्वेश्चंस को अच्छे से रिवाइज कर सकते हो बहुत ही जल्दी में एग्जाम से पहले। Next banking finance and economy का सेक्शन, क्योंकि ये ज्यादातर बैंकिंग के एग्जाम में और जो इंश्योरेंस के एग्जाम है उसमें आता है, तो उसके लिए फोकस किया गया इसके ऊपर। और next top 100 current affairs आपको मिलेंगे, जिसके लिए हम वीडियो भी लेके आ रहे हैं। हम अगस्त से लेके अभी तक के मंथली Current Affairs की वीडियो आपके लिए लेके आ रहे हैं, जो कि आपको इसी हफ्ते के अंदर अंदर मिल जाएगी। और गाइज ये टॉप 100 Current Affairs ये भी आपको क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में मिला करेगी। तो गाइज ये सारी चीजें आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मिल रही है, ऐसे नहीं कि आपने अलग अलग सब्सक्रिप्शन लेनी है, और उसका दाम बहुत ही कम है। एक बार आप विजिट करें, आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे कितने कम दाम पे हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसके ऊपर हम आपको दे रहे हैं 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट। अगर आप इस कोड को यूज करोगे ash10 को, तो आपको ये 10% डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। ये Current Affairs Hindi में भी अवेलेबल है, इंग्लिश में भी अवेलेबल है, आप हमारी साइट पे चेक कर सकते हैं। तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज के Current Affairs 27 और 28। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बार वीडियो को यार लाइक जरूर कर दें, लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें, ताकि आपको वीडियो रेगुलर मिलता रहे। और हम बहुत ही जल्दी एक टाइम फिक्स करने वाले हैं, सुबह आपको Current Affairs मिल जाया करेगा, मैं बहुत ही जल्दी टाइम अनाउंस करूंगा और डेली आपको उसी टाइम पीरियड पे मिल जाया करेगा। तो स्टार्ट करते हैं हमारा पहला सेक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, और ये रहा पहला क्वेश्चन।
Which state government will set up India's first mega leather park? मतलब वहां पे किसके बारे में प्रोडक्शन की बात हो रही है, लेदर के बारे में जो है वो बात हो रही है। तो फटाफट सब बच्चों ने आंसर मेरे साथ मैच करना है, वीडियो को पॉज कर लेना है। इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लो, वीडियो को पॉज कर ले, आंसर को मेरे साथ मैच करें। आंसर क्या होगा? डी होगा, उत्तर प्रदेश होगा। तो आप यहां पे देख सकते हो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट जो है वो इंडिया का पहला लेदर पार्क जो है वो बनाने जा रही है। कहां पे बना रही है? कानपुर के अंदर इसको बनाया जा रहा है। तो आप यहां पे योगी आदित्यनाथ जी का स्माइलिंग चेहरा जो है वो यहां पे देख सकते हो। अलग अलग तरह की चीजें, लेदर प्रोडक्ट्स जो है वो ये वहां पे मैन्युफैक्चर करेंगे, लाइक पर्स हो गया, जैकेट्स हो गया, शूज हो गया, ये सारी चीजें जो है वो वहां पे बनाई जाएंगी। इवन इंटरनेशनल मार्केट में एक्सपोर्ट भी किया जाएगा। तो मेक इन इंडिया कंसेप्ट को हम क्या कर रहे हैं, बूस्ट कर रहे हैं। और ये साथ ही साथ जो है वो कानपुर में तो ओपन होगा ही होगा, और ये पचास हजार जॉब्स को भी क्या करेगा, क्रिएट करेगा। पचास हजार जॉब्स को अगर क्रिएट करेगा तो मतलब ये ऑलमोस्ट डेढ़ लाख, मतलब 1.5 लाख लोगों को जीने के लिए जो है वो कुछ जीवन प्रदान करेगा। जो अच्छी चीजें हैं वो खरीद सकते हैं, अपना लिविंग स्टैंडर्ड इंक्रीज कर सकते हैं, मतलब उनको रहने योग्य चीजें जो हैं वो प्रोवाइड करेगा। तो बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव, अगर ये बहुत अच्छे से इंप्लीमेंट हो जाता है तो यूपी गवर्नमेंट को हम क्या करेंगे, इसके लिए बधाई देंगे। तो लेदर पार्क जो है वो लेदर प्रोडक्ट्स को बनाएगा, ये हम बात कर चुके हैं। तो यहां पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के टाइगर रिजर्व जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व और दुधवा टाइगर रिजर्व, ये दोनों टाइगर रिजर्व आप याद रखेंगे। और खास करके चीफ मिनिस्टर आपको पता ही है योगी आदित्यनाथ जी, और गवर्नर कौन है, आनंदीबेन पटेल जी। तो हम अगली न्यूज के ऊपर बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज मैं और बताना चाहता हूं, एक क्वेश्चन था जो कि हमने कवर किया था, फर्स्ट लिचन पार्क। क्या था? फर्स्ट लिचन पार्क, मतलब काई जो है आ, तो उसका एक पार्क बनाया जा रहा है, वो कहां पे बनाया जा रहा है? उत्तराखंड में बनाया जा रहा है, मसूरी में बनाया जा रहा है। तो आप वो भी याद रहे यहां से रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, sixth India international science festival 2020 कौन सी स्टेट या यूटी में जो है वो वर्चुअली स्टार्ट किया गया, क्योंकि मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया है और ये इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल है। इस क्वेश्चन में दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक तो अपने थीम याद रखना है, एक जगह यहां पे ये हुई है, ये दो चीजें आपने याद रखनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इसको मार्क कर लें और मेरे साथ आंसर को मैच करें। आंसर क्या होगा इसका? वन एंड ओनली हमारी कैपिटल न्यू दिल्ली। और यहां पे आप देख सकते हो India sixth international science festival 2020 जो कि मोदी जी ने जो है वो इनॉग्रेट किया। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। और ये रहा थीम इसका, science for self reliant India and global welfare. अभी हमारा फोकस जो ज्यादातर है हर चीज के अंदर वो किस चीज का है? सेल्फ रिलायंट इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, क्योंकि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट बहुत ज्यादा कम हो चुका है कोविड नाइनटीन के कारण, जिसके कारण अभी हमारी क्षमता जो है वो हम परख सकते हैं, अपनी क्षमता को और बढ़ा सकते हैं और इंडिया में भी जो है वो हम सारी चीजों को पैदा कर सकते हैं। तो आप यहां पे देख सकते हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इसका इनॉग्रेशन किया है और किसकी प्रेजेंस में किया है? डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन आपको पता है कि डॉक्टर हर्षवर्धन की खासियत मतलब कौन सा पोर्टफोलियो जो है वो उनको दिया गया है और पोर्टफोलियो उनके पास बहुत से हैं। वो minister of science and technology हैं, अर्थ साइंसेज हैं, हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर हैं, तो याद रख सकते हो। थीम क्या है मैं पहले ही बात कर चुका हूं, science for self reliant India, कि हम यूज करें आत्मनिर्भर बनने के लिए और ग्लोबल वेलफेयर, और हम वर्ल्ड लेवल पे भी उसका यूज करें। और आपने याद रखना है कि 2019 का ये फेस्टिवल जो इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल था, ये कौन सी स्टेट में हुआ था? वेस्ट बंगाल में, मतलब कहां पे हुआ था? कलकत्ता के अंदर। और एक चीज और आपको यहां पे याद रखनी है, Vigyanika international science literature festival 2020, Vigyanika international science literature festival, ये इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का ही एक पार्ट है, उसका नाम क्या है? विज्ञानिका। और ये श्रीनिवासा रामानुजन, हम मैथमेटिशियन डे 22 दिसंबर को मनाते हैं, तो उन्हीं को ये क्या किया गया? समर्पित किया गया, क्योंकि ये 22 तारीख को स्टार्ट हुआ था तो पहला इवेंट जो है वो यही था। तो ये आप थोड़ा सा याद रखेंगे इस चीज को, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजों के बेसिस पे इसको याद रखना है। और यहाँ पे आपके पास दो जगहें जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, एक तो वेस्ट बंगाल इंपॉर्टेंट हो जाता है। वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर मेरे ख्याल से हर बच्चे को पता है कि कौन है, दीदी जी हैं, ममता बनर्जी जी हैं। और गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़ जी। तो याद रखना है जगदीप धनखड़। तो रिसेंट न्यूज में थे क्योंकि ममता बनर्जी जी के साथ जो है वो इनका डिस्प्यूट चलता है और उसी के कारण जो है वो न्यूज में रहे जगदीप धनखड़। और दूसरा हमारे पास इंपॉर्टेंट है न्यू दिल्ली, वो तो सबको पता है कि न्यू दिल्ली के चीफ मिनिस्टर जो हैं वो हमारे प्यारे जो आम आदमी पार्टी के हैं अरविंद केजरीवाल जी, और गवर्नर हमारे पास कौन है, मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर या लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? अनिल बाइजल जी। तो उनका भी आपस में डिस्प्यूट जो है वो चलता रहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। Hardeep Singh Puri launched which web portal and mobile application for management of all government of India state services. जितनी भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड सर्विसेज हैं, चाहे वो रेजिडेंशियल प्लॉट से रिलेटेड हो, चाहे वो कमर्शियल प्लॉट से रिलेटेड हो, कुछ भी है, तो वो एक ही पोर्टल पे जो है वो ले आए हैं। सारी की सारी स्टेट सर्विसेज एक ही पोर्टल पे आ चुकी हैं। और हरदीप सिंह पुरी जी ने इसको क्या किया है? इनॉग्रेट किया है। हरदीप सिंह पुरी जी आपको पता है हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स के क्या है हमारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, इंडिपेंडेंट चार्ज उनको दिया गया है। तो कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसमें आप ये सुविधाएं ले सकते हो, क्योंकि गवर्नमेंट का इनिशिएटिव क्या रखा है, वन नेशन वन सिस्टम, तो उसी के अंदर सारी सुविधाएं आपको मिलेंगी। आंसर को मेरे साथ मैच करें, वीडियो को पॉज करें, आंसर क्या होगा? ई संपदा। तो याद करना है ये ministry of housing and urban affairs का है। ई संपदा, संपदा मतलब आपकी जो प्रॉपर्टी होगी तो उसको नाम दिया गया संपदा। तो आप समझना और याद रखना बहुत ही ईजी रहेगा। तो आप यहां पे देख सकते हो ये सारी स्टेट सर्विसेज को आपस में जोड़ेगा। किसने इसको तैयार किया है? नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने इसको जो है वो तैयार किया है।
वन नेशन वन सिस्टम के अंदर इसको तैयार किया गया है। ये ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी को क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। तो आपको कुछ भी चाहिए, लाइक रेजिडेंशियल अकोमोडेशन से रिलेटेड आपने रजिस्ट्रेशन करवानी है, ऑफिस आपको ऑफिस स्पेस चाहिए, कोई अलॉटमेंट करवानी है गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के लिए, या फिर हॉलीडे होम रूम्स को आपने बुक करवाना है, कुछ भी आपका सोशल फंक्शन के लिए आपने कुछ वेन्यू बुक करवाना है, तो सारी चीजें जो है वो आपको इसी स्टेट सर्विस के अंदर मिल जाएंगी। तो बहुत ही अच्छा जो इनिशिएटिव है सरकार का वो लिया गया है। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है हमारे पास, national informatics centre. National informatics centre New Delhi में होगा बाय डिफॉल्ट, और डायरेक्टर जनरल कौन है, डॉक्टर नीता वर्मा। लेकिन हमारे लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आप अगर थोड़ा सा पढ़ा होगा तो आपको याद रहेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और आपने एक बात और याद रखनी है कि ई संपदा जो है वो गवर्नमेंट की ऑलरेडी जो ministry of housing and urban affairs की चार वेबसाइट चल रही थी उसको भी साथ में आ, क्या किया जा रहा है, कंबाइन किया जा रहा है। और दो मोबाइल ऐप्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एम आवास और एम अशोका फाइव, दोनों को क्या कर दिया गया है, मर्ज कर दिया गया। मैं यहाँ पे लिख देता हूं ताकि थोड़ा सा आपको आइडिया रहे, एम आवास और एम अशोका फाइव, तो इन दोनों को भी क्या कर दिया गया है, मर्ज कर दिया गया। आपको यह भी पूछा जा सकता है कौन सी ऐप के अंदर मर्ज किया गया है, तो याद रखना है कौन सी ऐप के अंदर मर्ज किया गया, ई संपदा ऐप के अंदर मर्ज किया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who won excellence award in CSR domain in 15 CII ITC sustainability award 2020? Most important question में मार्क कर लें। और ये कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब जो भी हमारी कंपनीज हैं, चाहे वो प्राइवेट हैं चाहे गवर्नमेंट हैं, उनको कुछ ना कुछ हिस्सा जो है वो सोशल एक्टिविटीज के ऊपर खर्च करना होता है ताकि उनको बेनिफिट मिल सके, तो उसी को क्या कहते हैं, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो कौन सी कंपनी को एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया है CSR domain in the fifteenth confederation of Indian industry ITC sustainability award 2020? तो आंसर को मेरे साथ मैच करें, आंसर क्या होगा, NTPC, national thermal power corporation, जो कि आप कह सकते हो कि पुराना नाम है इसका, तो उसमें इसको जो है वो शामिल किया गया और इसको पहला अवार्ड जो है वो दिया गया है, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन। और इनको कॉर्पोरेट एक्सीलेंस के अंदर भी अवार्ड मिला है, लेकिन कॉर्पोरेट एक्सीलेंस के अंदर और भी कंपनीज को मिला है, तो इसलिए याद रखना है सीएसआर डोमेन के अंदर किसको अवार्ड मिला है, एनटीपीसी को। तो यहाँ पे एनटीपीसी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और एनटीपीसी के बारे में आपने याद रखना है, इसके चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है, गुरदीप सिंह। हमने कुछ दिन पहले भी इस क्वेश्चन को कवर किया था एनटीपीसी का, तो गुरदीप सिंह, और हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली। तो याद रखना है एनटीपीसी के बारे में। और यहाँ पे आप देख सकते हो 15 CII ITC sustainability award 2020, NTPC wins excellence award for corporate social responsibility. दो तीन कीवर्ड्स आपने याद रखने हैं, यहाँ पे याद क्या रखना है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, और साथ में आपने याद रखना है fifteenth confederation of Indian industry. Confederation of Indian industry आपको पता है कि कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली, और प्रेसिडेंट कौन है सीआईआई के, उदय कोटक जी। तो हम हर रोज सीआईआई का कुछ ना कुछ कवर करते हैं, तो याद रखना है उदय कोटक जी। और मैनेजिंग डायरेक्टर भी हैं ये कोटक महिंद्रा बैंक के, तो ये तो सबको पता है, बच्चे को पता है। तो NTPC also received Commendation for significant achievement in the category of corporate excellence, ये मैं बता चुका हूं, लेकिन कॉर्पोरेट एक्सीलेंस के अंदर और भी कंपनीज को जो है वो अवार्ड मिला है, तो इसलिए कॉर्पोरेट एक्सीलेंस में याद करने की जरूरत नहीं, क्योंकि पिछले साल भी एनटीपीसी को मिला था, लेकिन कॉर्पोरेट एक्सीलेंस में और भी कंपनीज को अवार्ड जो है वो दिया गया है, तो अपने कॉर्पोरेट एक्सीलेंस का याद नहीं रखना। लेकिन एनटीपीसी ओनली पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर यूनिट है, जिसको ये कॉर्पोरेट एक्सीलेंस के अंदर अवार्ड मिला है। अदरवाइज बाकी कंपनीज जो है वो कॉर्पोरेट एक्सीलेंस के अंदर प्राइवेट कंपनीज हैं, तो इसलिए कोई ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है। Excellence in CSR is the highest award conferred by Confederation of Indian Industry ITC in the uh, corporate social responsibility domain. सबसे बड़ा अवार्ड है जो सीआईआई की तरफ से दिया जाता है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के डोमेन में। तो याद क्या रखना है, एनटीपीसी को याद करना है, National Thermal Power Corporation. Next आते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। First lithium refinery of India is to be set up in which state. अब लिथियम बैटरीज को बाहर से इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं, आ, इंडिया में और भी बहुत सी हैं फैक्ट्रीज लिथियम की, लेकिन ये सबसे बड़ी लिथियम रिफाइनरी जो है वो खुल रही है और पूरा का पूरा प्रोडक्ट इंडिजीनियसली होगा, इसलिए हम फर्स्ट वर्ड यूज कर रहे हैं। अदरवाइज बन रही है इंडिया के अंदर, असेंबल हो रही है, लेकिन एज सच हमारा इंडिजीनियस प्रोडक्ट जो है वो नहीं है। तो first lithium refinery of India is to be set up in which state, कौन सी स्टेट में लिथियम के लिए जो है वो रिफाइनरी खोली जा रही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लो, क्योंकि अगर हम इलेक्ट्रिक कार्स के ऊपर जा रहे हैं, हम इतनी चीजें बना रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड, तो उसमें लिथियम बैटरीज जो है वो चाहिए, तो उसके लिए प्रोडक्शन जो है वो बहुत जरूरी है, रेदर देन हम पूरा का पूरा प्रोडक्ट बाहर से मंगवाएं। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा गुजरात। याद कर लें, मार्क कर लें, और ये क्वेश्चन आने के चांसेस सबसे ज्यादा हैं। तो Gujarat state to host India first lithium refinery, इसको मार्क कर लें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर। और देख सकते हो it will process lithium ore to produce battery grade material, ताकि वो बैटरी जो है वो बना सके और हमारा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का जो सपना है वो भी हम क्या कर सकें, पूरा यहां से कर सकें। ये बहुत ही जरूरी है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का जो सपना है वो यहां से पूरा हो सके। और इसमें कौन सी कंपनी जो है वो इन्वेस्ट कर रही है, थाउजेंड करोड़ से भी ज्यादा रुपीज इन्वेस्ट कर रही है मणिकरण पावर लिमिटेड, जो इस रिफाइनरी को बनाएगी। लेकिन अब ये लिथियम और आएगा कहां से, क्योंकि इंडिया में एज सच इतना ज्यादा लिथियम और है नहीं, तो वो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया की एक कंपनी है उसके साथ क्या किया है, टाई अप किया है, तो वो लिथियम और क्या करेगी, इंडिया को इंपोर्ट करेगी। मतलब आप कह सकते हो कि इंडिया इंपोर्ट करेगा, वो एक्सपोर्ट करेंगे। और उस कंपनी का अगर नाम याद करना आप कर सकते हो, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, नियो मेटल जो है वो उस कंपनी का नाम है। और इंडिया का टारगेट है कि हम 2030 तक, क्योंकि हमने जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेके आना है, तो 30% तक जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को इंक्रीज करना है, तो बाय डिफॉल्ट लिथियम जो आयन बैटरीज हैं उसको यूज करना जो है वो हमारे लिए अच्छा रहेगा और हमें बाहर से पूरा का पूरा प्रोडक्ट जो है वो तैयार नहीं करना पड़ेगा। और यहाँ पे दोस्तों हमारे पास स्टेट इंपॉर्टेंट हो जाती है गुजरात, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है। यहीं पे आपको मिलेगा Gir national park, Gir forest है बहुत ही फेमस। यहीं पे आपको मिलेगा नल सरोवर नेशनल पार्क, बहुत ही फेमस। और साथ ही साथ आपने याद रखना है कि गवर्नर गुजरात के कौन है, आचार्य देवव्रत जी हैं, और चीफ मिनिस्टर सबको पता है विजय रूपानी जी हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
Which country topped with most publications on artificial intelligence according to the Nature Index 2020 artificial intelligence? देखो इसमें दो तीन तरह के क्वेश्चन हैं, बेसिकली तीन क्वेश्चन आप इसमें मान के चल सकते हो। एक तो है कि टोटल आर्टिकल जिसके पब्लिश हुए, तो आर्टिकल्स में रैंक इंडिया का कुछ अलग है, लेकिन अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में वो पब्लिकेशन की बात करें पर्टिकुलर एक कैटेगरी वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, तो उसमें इंडिया का रैंक कुछ अलग आएगा। एक आएगा कि कौन सी यूनिवर्सिटी या कौन से कॉलेज ने इंडिया की तरफ से सबसे ज्यादा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड जो आर्टिकल्स हैं वो पब्लिश किए हैं। तो इसमें हम पहला क्वेश्चन कवर करते हैं कि most publication only in the specific category, और वो कौन सी है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उसमें कौन सी कंट्री ने टॉप किया है, और फिर मैं आपको रैंक बताऊंगा कि क्या क्या कौन सी कंट्री का है। तो पहले आप मेरे साथ मैच करें आंसर को। आंसर क्या होगा इसका? चाइना। चाइना ने इसके अंदर क्या किया है? टॉप किया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जर्नल्स को पब्लिश करने में। तो ये आपने थोड़ा सा इसके अंदर याद रखना है। लेकिन अगर आपको पूछ लें कि टोटल नंबर ऑफ जो पब्लिकेशंस है, मतलब आर्टिकल जो है वो सबसे ज्यादा पब्लिश हुए, वो कौन सी कंट्री है, फिर उसमें जो रैंक आएगा सबसे पहला वो भी किसका आएगा, वो भी जो है वो आपके पास मिलेगा चाइना का। लेकिन उसमें थोड़ा सा आपको डिफरेंस यहां पे मिलेगा। तो एक चाइना की यूनिवर्सिटी है सिंघुआ यूनिवर्सिटी, उसने सबसे ज्यादा पब्लिश किया, तो उसमें भी पहला रैंक फिर किसका हो गया, चाइना का ही हो गया। लेकिन फिर यूएसए किसमें आ गए है? अगर आपको सिंपल क्वेश्चन पूछ लें टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल सबसे ज्यादा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में किसने पब्लिश किए हैं, तो फिर आंसर क्या आएगा, United States of America, United States of America. ठीक है, याद रखना है टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल्स अगर वो पूछ लें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में आर्टिकल स्पेशली, तो वो क्या होगा हमारे पास यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, और उसमें इंडिया का रैंक जो है वो कौन सा है, ट्वेंटियथ रैंक है। और अगर आपको पूछ लें total number of publications in artificial intelligence, article नहीं, टोटल नंबर ऑफ पब्लिकेशंस, तो वो इंडिया का रैंक थर्ड होगा, चाइना पहले नंबर पे होगा। फिर अगर यूनिवर्सिटी वाइज पूछ लें वो भी चाइना पहले पे, इंडिया की एक यूनिवर्सिटी है अन्ना यूनिवर्सिटी। तो इस क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लो, क्योंकि तीन अलग अलग तरह के क्वेश्चन है और मैं तीनों की स्लाइड्स आपको दिखा देता हूं। तो India ranks twentieth in the Nature Index of 2020 artificial intelligence. तो ओवरऑल इंडिया का अगर आप यहां पे रैंक देखोगे, total article share in artificial intelligence, जो भी आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं टोटल, और टाइम पीरियड इसका क्या है 2015 से लेकर 19 तक के बीच में जो आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड, तो उसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका पहले नंबर पे है और इंडिया का रैंक जो है वो ट्वेंटियथ नंबर पे है नंबर ऑफ आर्टिकल्स में। अगर नंबर ऑफ पब्लिकेशंस पूछ लें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में तो चाइना पहले पे है और इंडिया जो है वो थर्ड रैंक पे है। ये बहुत ही अच्छी खबर है कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर इतना फोकस कर रहे हैं। और अगर आपको यूनिवर्सिटी वाइज पूछ लें तो आ, सबसे पहली यूनिवर्सिटी मैं बता चुका हूं चाइना की है, अगेन चाइना पहले पे आएगा। सिंघुआ यूनिवर्सिटी ने सबसे ज्यादा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड पब्लिकेशंस की हैं और अन्ना यूनिवर्सिटी का रैंक जो है वो क्या है, 32 रैंक है। तो आपको रैंक नहीं पूछेंगे अन्ना यूनिवर्सिटी का, सिर्फ नाम पूछेंगे यूनिवर्सिटी का कि कौन सी थी जिसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में सबसे ज्यादा पब्लिकेशंस किए इंडिया की तरफ से। तो ये आप थोड़ा सा याद रखेंगे।
और ये रैंक जो है वो किसने पब्लिश किया है, इस इंडेक्स का मैं नाम बता चुका हूं। इंडेक्स का नाम क्या है, नेचर इंडेक्स 2020 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, नाम से पता लग रहा है। किसने पब्लिश किया है, नेचर रिसर्च ने इसको पब्लिश किया है। नेचर रिसर्च जो है वो लंदन यूनाइटेड किंगडम की एक कंपनी है। उसके एडिटर इन चीफ जो है वो कौन है, मैकडैलना स्किपर। लेकिन नाम तो याद नहीं रखना, एडिटर इन चीफ आपने याद नहीं रखना, नाम क्या याद रखना है, लोकेशन, नेचर रिसर्च, और वो भी कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अब नेक्स्ट सेक्शन हमारे पास आता है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। उसमें पहला क्वेश्चन है, in pursuit of justice and autobiography is the autobiography of which person. मतलब सिंपल क्वेश्चन है, एक ऑटोबायोग्राफी है जिसका नाम क्या है, इन परस्यूट ऑफ जस्टिस, मतलब जस्टिस के लिए आगे बढ़ना या जस्टिस के लिए आगे दबाव बनाना। एंड ऑटोबायोग्राफी किसकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है। तो आपके पास चार ऑप्शंस आपको दिख रही हैं, तो फटाफट मुझे आंसर बताना है, चैट बॉक्स में बताना है। मैं सबके आंसर पढ़ रहा हूं, देख रहा हूं, तो मेरे साथ आंसर को मैच भी करना है साथ में। आंसर क्या होगा इसका? आंसर बहुत सिंपल है, जस्टिस राजिंदर सच्चर। तो आंसर क्या है, जस्टिस राजिंदर सच्चर जी, उनकी ये ऑटोबायोग्राफी है। तो पूछा जा सकता है, लेकिन इसमें एक और खास बात है कि ये पोस्थमसली रिलीज की गई है, ये उनकी फैमिली के द्वारा जो है वो रिलीज की गई है, लेकिन अदरवाइज उनकी डेथ जो है वो 2018 में हो चुकी थी जस्टिस राजिंदर सच्चर जी की। तो याद रखना है ये उनकी फैमिली की तरफ से जो है वो पब्लिकेशन की और डाला गया और रूपा पब्लिकेशन की तरफ से इसको पब्लिश किया गया। मैं आपको एक कवर पेज दिखाता हूं, आप देख सकते हो, in pursuit of justice and autobiography justice Rajinder Sachar, उन्होंने जो है वो इस बुक को लिखा है। मतलब उनके आर्टिकल्स हैं, उनके हैंड रिटन नोट्स हैं, उनकी रिकॉर्डेड इंटरव्यूज हैं। फिर पहले ये एक सिस्टमेटिक वे में नहीं था, लेकिन बाद में उनके जो पर्सनल सेक्रेटरी थे निरंजन कौशिक जी, उन्होंने इसको आ, मतलब आ, सही तरीके से लिखवाया। और चित्रा पद्मनाभन जी हैं, उन्होंने इसको लिखा, इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं वो। तो लेकिन हमें याद रखना है कि किसकी ऑटोबायोग्राफी है, वो है जस्टिस राजिंदर सच्चर। तो नाम याद करना है, in pursuit of justice. Next question की तरफ आते हैं। Which bank recently introduced e credit card. तो आपने शायद बहुत से बैंक्स का देखा होगा, इसलिए रिसेंटली वर्ड जो है वो इस क्वेश्चन में यूज किया गया है। तो ध्यान से आपने आंसर को देना है कि किसने जो है वो ई क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया है। मतलब आपको फिजिकली क्रेडिट कार्ड रखने की जरूरत नहीं, आप ऑनलाइन ही आपके पास नंबर होगा, क्रेडिट कार्ड दिखेगा आपको। और ये कौन सा बैंक है, ये पंजाब नेशनल बैंक है। तो आंसर क्या होगा इसका, बी होगा। सिंपल क्वेश्चन है, सिंपली याद रखें इसको क्योंकि बहुत से बैंक्स का है। तो एक तो इसके फायदे क्या है कि आपको ये डर नहीं रहेगा कि यार जेब में रखना है, कहीं रखना है, कहीं भूल गए, ये खत्म हो गया। कोई प्लास्टिक का यूज नहीं होगा इसमें, मतलब इको फ्रेंडली हो गया, ठीक है। आप अपने का उसको आ, मतलब अकाउंट के साथ ही आपका डायरेक्टली क्या होगा, लिंक होगा और वहीं से आपको दिख जाया करेगा वो ऑनलाइन ही। Credit limit is not expose to the supplier, मतलब जो प्लास्टिक कार्ड प्रोवाइडर है लाइक मास्टर कार्ड हो गया, वीजा हो गया, उनको आपकी पर्सनल डिटेल जो है वो नहीं मिलेगी।
और freedom for fear to card theft, क्योंकि है ही नहीं फिजिकली तो चोरी का डर नहीं रहेगा। The card provides configuration control for each transaction, her transaction के बाद आप ऑनलाइन ही कुछ ना कुछ उसमें चेंजेस कर सकते हो। The card is valid for multiple use, वो तो चाहे ई कार्ड है चाहे ऑफलाइन कार्ड है, वो आप मल्टीपल यूज के लिए यूज कर ही सकते हैं। तो पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से ये किया गया है। तो इतने फायदे हैं। तो सिर्फ एक कार्ड आपने शायद देखा होगा, अमेजॉन ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा है, पेटीएम ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा था डेबिट कार्ड, और अमेज़न जो है वो क्रेडिट कार्ड कर रहा है आईसीआईसी के साथ मिलके। तो ये ऑलरेडी है ट्रेंडिंग, लेकिन पीएनबी ने जो है वो फिलहाल अभी जो है वो लॉन्च इसको किया है। तो पंजाब नेशनल बैंक जो है वो हमारे लिए क्या हो जाता है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। कैसे इंपॉर्टेंट है? पंजाब बैंक जो बनाया गया था वो 1894 में इसको बनाया गया था, लेकिन 1895 में it was started working. MD और सीईओ कौन है? एस एस मल्लिकार्जुन राव। याद रखना है, एस एस मल्लिकार्जुन राव बहुत इंपॉर्टेंट है। हेडक्वार्टर कहां पे? न्यू दिल्ली। और टैगलाइन क्या है पीएनबी की? The name you can bank upon, the name you can bank upon, ये पीएनबी की क्या है? टैगलाइन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which state launch the scheme named Navratnalu Pedalandari Illu? It means nine jewels housing for all the poor. तो एक बार मैं नाम फिर से रिपीट कर देता हूं, क्योंकि नाम से पता लग रहा है कि कोई साउथ इंडिया की स्टेट है जो इसको जो है वो क्या किया, इस स्कीम को स्टार्ट किया है। तो Navratnalu Pedalandariki Illu, it means nine jewels housing for all the poor. मतलब नाम से पता लग रहा है कि उस स्टेट गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया कि हम सबके लिए जो है वो घर बनाएंगे। तो ये इनिशिएटिव लिया गया, जो गरीब लोग हैं उनके लिए घर जो है वो बनाया जाएगा। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं, और मैं बता रहा हूं कि वो स्टेट गवर्नमेंट हर हफ्ते हम कम से कम पांच या छह बार जो है वो जरूर डिस्कस करते हैं और उस स्टेट के बारे में बात जो है वो की जाती है। तो मैं बात कर रहा हूं उस स्टेट की जिसके चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी। कौन है chief minister? Y S Jagan Mohan Reddy. तो आंसर क्या होगा? नाम से पता लग गया, आंसर क्या होगा सर? आंध्र प्रदेश होगा। तो आप यहां पे देख सकते हैं उनका पिक्चर, और हर बार कोई नई स्कीम वो लेके आते हैं और चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी जी ने उसको स्टार्ट किया। नाइन जेवल्स मतलब नवरत्नालु, नाइन जेवल्स पेदा लांदारी की इलू मतलब हाउसिंग फॉर ऑल, मतलब गरीब बंदों को घर मिलेगा। <coughs> और 30.90 lakh houses will be constructed by the government by 2024। और आप अगर आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हो तो ये चीज को जरूर याद रखना है कि 2024 तक आपने इन हाउसेस को कंस्ट्रक्ट करना है। और टोटल हाउसेस कितने कंस्ट्रक्ट होंगे? 30.90, जो कि पक्का घर होंगे, मतलब सीमेंटेड हाउस होंगे। इसमें स्टेट गवर्नमेंट का खर्चा होगा 50490 करोड़ और इतना खर्चा जो है वो लगाया जाएगा। और इसमें खास बात है कि एक पत्ता जो है वो दिया जाएगा। पत्ता का मतलब एक रजिस्ट्री की जाएगी, और इसमें खास बात क्या है कि वो रजिस्ट्री जो है वो किसके नाम से की जाएगी? वो उस घर की वुमेन के नाम से जो है वो की जाएगी। मतलब जो मालिक होगा घर का वो आ, आ, हम कह सकते हैं मैन नहीं होगा, वो कौन होगा? फीमेल होगी। तो इसको थोड़ा सा आपने याद रख लेना है, मतलब एक अलग सा इनिशिएटिव है कि वुमेन को जो है वो ओनरशिप दी जाएगी घर की, सिंपल वर्ड्स में। तो इसको याद रखना है। और हमारे लिए यहाँ पे स्टेट कौन सी इंपॉर्टेंट हो जाती है?
आंध्र प्रदेश यहाँ पे क्या हो जाता है हमारे पास इंपॉर्टेंट। कौन कौन से नेशनल पार्क है यहाँ पे आपको मिलेगा राजीव गांधी नेशनल पार्क, जिसको हम रामेश्वरम नेशनल पार्क भी कहते हैं। श्री वेंकटेश्वर श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क भी जो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कौन सा? श्री वेंकटेश्वरा मिल जाएगा, और साथ ही साथ आपको कौन सा मिल जाएगा? राजीव गांधी नेशनल पार्क भी आपको मिल जाएगा। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क आपको मिलेगा Papikonda national park. Chief minister आपको पता लग ही चुका है, जगनमोहन रेड्डी जी हैं, और गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। तो याद रखेंगे नाम विश्वभूषण हरिचंदन। तो नेक्स्ट आते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ, और इसमें हम डिस्कस करेंगे एक क्वेश्चन को, which state made Bodo also known as the Boro as an associate official language of the state. कौन सी स्टेट ने बोडो को या बोरो को अपनी ऑफिशियल एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने का दर्जा जो है वो देने का निर्णय ले लिया है। अभी वो स्टेट असेंबली में पास होगा बिल, तो उसके बाद जो है वो डिसीजन क्या हो जाएगा, बिल्कुल फाइनल हो जाएगा। लेकिन फिलहाल बताना मैं कौन सी स्टेट की बात कर रहा हूं। तो यहाँ पे बात कौन सी स्टेट की हो रही है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। बोडो जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एट्थ शेड्यूल में भी एडेड है, और बोडो को ऐड कब किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में? बोडो को ऐड किया गया था नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट 2003 में। नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट 2003 में इसको ऐड किया गया था। और मैं बात कर रहा हूं किसकी? असम की। बोडो के साथ तीन लैंग्वेजेस को और ऐड किया गया था, डोगरी, सैंथली एंड मैथिली लैंग्वेज को भी ऐड किया गया था, लेकिन बोडो जो है वो हमारे एट शेड्यूल में एडेड है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में डाला क्योंकि ये सिंपल क्वेश्चन था, अदरवाइज अगर आपको नहीं आता था तो आपने इसको वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लेना है। तो Assam to introduce new law to accord Bodo as a associate official language of Assam. Otherwise उनकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो तो असमीज है, लेकिन आपने इसको याद रखना। और असमीज जो है वो इंडो आर्यन लैंग्वेज के तौर पे जानी जाती है। लेकिन हमारे पास यहाँ पे बात करें बोडो, जो कि एक इंडो आर्यन लैंग्वेज नहीं है, सीनो तिब्बतियन लैंग्वेज है, मतलब उसका ओरिजिन जो है वो चाइना तिब्बत वाले एरिया से हुआ है। और ये और भी स्टेट्स में बोली जाती है, असम में, अरुणाचल प्रदेश में, नागालैंड में, मेघालय में और वेस्ट बंगाल में, मतलब नॉर्थ ईस्टर्न को छोड़ के वेस्ट बंगाल में भी बोली जाती है। और एट शेड्यूल में ऑलरेडी क्या है, एडेड है। और चीफ मिनिस्टर तो सब बच्चों को पता है, चीफ मिनिस्टर कौन है, सर्बानंदा सोनोवाल जी। और आ, हमारे गवर्नर कौन है असम के, वो हैं जगदीश मुखी जी। तो इसको याद रखना है, दोनों चीजों को बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली एक नेशनल पार्क ऐड किया गया असम के अंदर, वो कौन सा है, रायमोना नेशनल पार्क। अदरवाइज आपको यहाँ पे Kaziranga national park, Manas national park, Dibru Saikhowa biosphere reserve आपको यहाँ पे मिल जाएगा, नमेरी नेशनल पार्क आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो नेक्स्ट आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि पिक्चर से आपने सीखना है। नाम क्या है, शमसूर रहमान फारूकी। तो नाम से पता लग रहा है किस लैंग्वेज के कवि रहे हैं, वो उर्दू लैंग्वेज के कवि रहे हैं। तो मेरे ख्याल से इसमें याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। शमशूर नाम को जरूर याद रखना है, शमसूर रहमान फारूकी जी। तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन जो है वो नहीं है। तो शमसूर रहमान फारूकी जो कि आपने याद रखना है कि किस लैंग्वेज के कवि थे। इनको बहुत से अवार्ड्स मिल चुके हैं, लाइक सरस्वती सम्मान मिल चुका है इनको 1996 में, इनको पद्मश्री मिल चुका है लिटरेचर के अंदर 2009 में। तो याद रख लेना आपने पद्मश्री 2009। लेकिन आपको कोई भी ये नहीं पूछेगा कि पद्मश्री कब मिला है इनको, तो सिर्फ ये पूछेंगे कि कौन सी लैंग्वेज के कवि रहे हैं। नेक्स्ट दोस्तों, आप एक ही स्लाइड के अंदर दो इमेजेस देख रहे हो, इंग्लैंड के एक फॉर्मर क्रिकेटर रॉबिन जैकमैन और एक फॉर्मर अगेन इंग्लैंड के क्रिकेटर जॉन एड्रिक, दोनों का देहांत जो है वो हो गया और दोनों ही क्रिकेटर कहां से बिलोंग करते हैं? इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। तो आपने याद रखना है कि अगर हम बात कर रहे हैं रॉबिन जैकमैन की तो वो एक पेसर थे, मतलब फास्ट मीडियम बॉलर थे, राइट हैंडेड बैट्समैन थे, लेकिन बॉलर के तौर पे उनको ज्यादा जाना जाता था, तो नाम याद कर लें। और रॉबिन जैकमैन जो हैं वो साथ ही साथ जो हैं वो आ, हम कह सकते हैं कमेंटेटर भी रहे हैं। लेकिन जॉन एड्रिक जो हैं वो बैट्समैन रहे हैं, इंग्लैंड के बहुत ही फेमस बैट्समैन थे और इनका भी आपने नाम जो है वो याद रखना है। Even honorary life time member हैं वो मैरीलेबॉन क्रिकेट क्लब के, लेकिन आपने याद नहीं रखना, आ, हमारे लिए सिर्फ नाम इंपॉर्टेंट है। तो रॉबिन एंड जॉन, तो इस तरह से आप इसको याद रखोगे। और कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, ये बिलोंग करते हैं इंग्लैंड से। तो नेक्स्ट के ऊपर आते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन के ऊपर, और ये है हमारा वन लाइनर इंपॉर्टेंट सेक्शन। तो सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा ने अपॉइंट किया सुरेश चंद्रा मोहापात्रा को अपने नए सेक्रेटरी के तौर पे। वहां पे ऑलरेडी एक चीफ सेक्रेटरी थे असित कुमार त्रिपाठी जी, तो उनकी जगह इन्होंने ली है, लेकिन ये सिर्फ ओडिशा के बच्चों के लिए, अदरवाइज कोई खास आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट आते हैं DPIIT and NJJM launch water quality testing innovation challenge to develop portable devices for testing drinking water quality. अब जिस तरह से आपको पता है कि जल जीवन मिशन जो है वो चल रहा है, तो उसके तहत जो है ये जरूरी है कि जो भी पानी आ रहा है कहीं से या पोर्टेबल डिवाइसेस ऐसी बनाई जाएं जिससे ड्रिंकिंग वाटर टेस्ट हो सके कि कितनी अच्छी क्वालिटी जो है वो आ रही है, क्योंकि पीने योग्य पानी ही जो है वो नहीं मिल रहा है, तो उसी के लिए जो है वो उसको चेक करना है। और DPPIT का मतलब क्या है? Department of promotion of industry and internal trade, याद रखना है। और NJJM जो कि आपको इस न्यूज़ के अंदर इंपॉर्टेंट है, नेशनल जल जीवन मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर आता है और गजेंद्र सिंह शेखावत जी उसके यूनियन मिनिस्टर हैं। और ये department of promotion of industry and internal trade जो है वो ministry of commerce and industry के अंडर आता है, जिसके यूनियन मिनिस्टर पीयूष गोयल जी हैं। तो इन दोनों चीजों को आपने याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बस और कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। और आपको पता है 2024 तक हमने हर रूरल हाउस होल्ड में टैप वाटर पहुंचाना है अंडर दी जल जीवन मिशन, इसको याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं DGT, Microsoft and NASSCOM foundation signs agreement to provide digitalised digitised content for ITI students via Bharat skill portal. तो सिंपल न्यूज है, कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना कि सर इतनी मुश्किल न्यूज है। इसमें सिर्फ आपने नाम याद रखना है माइक्रोसॉफ्ट का, आप नास्कॉम फाउंडेशन का भी याद कर सकते हो, लेकिन अदरवाइज मेन इंपॉर्टेंट वर्ड कौन सा, माइक्रोसॉफ्ट, कि माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलके जो डायरेक्टरेट जनरल ऑफ ट्रेनिंग है और नास्कॉम फाउंडेशन है, दोनों इंडिया के अंदर आईटीआई के बच्चों को, मतलब इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के जो बच्चों को, उनको स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। कौन से प्लेटफॉर्म पे? भारत स्किल पोर्टल के ऊपर ये ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। तो और कोई ज्यादा इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है। नास्कॉम का अपने हेडक्वार्टर याद रखना है, नास्कॉम फाउंडेशन का हेडक्वार्टर नोएडा उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट आते हैं, India rank third in the list of 25 countries with the most publications of artificial intelligence. में मैं करवा चुका हूं क्वेश्चन, और अगर वो आर्टिकल लिख दें यहाँ पे तो इंडिया का रैंक ट्वेंटियथ है। यूनिवर्सिटी जो है वो कौन सी है वो भी मैं आपको बता चुका हूं। यूनिवर्सिटी कौन सी है? अन्ना यूनिवर्सिटी, जो कहां पे है? चेन्नई में है। नेक्स्ट रॉबिन जैकमैन जो कि former England cricketer and commentator, उनका भी देहांत हो गया। और जॉन एड्रिक जो कि बहुत ही फेमस क्रिकेटर थे, मतलब बैट्समैन थे, उनका भी देहांत जो है वो हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं जो कि हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ December का, उसका आंसर देने की बारी आ चुकी है। और क्वेश्चन हमारे पास था which Indian state was affected by the cyclone Burevi. तो जितने भी बच्चों ने आंसर दिया ऑलमोस्ट सबका करेक्ट था, एक दो को छोड़ के, तो सब बच्चों ने बहुत अच्छा आंसर दिया। आंसर क्या था इसका? तमिलनाडु। तो आज के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इसका आंसर आपने सिर्फ कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन क्या है? Where is the South India's first rescue and rehabilitation centre for monkey located? तो ये आपने बताना है, रिसेंट न्यूज में था। Where is South India's first, South India की बात कर रहा हूं, पूरे इंडिया की बात नहीं कर रहा, rescue and rehabilitation centre for monkeys located. ये आपने मुझे आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में। तो guys thank you for watching this video. Please subscribe जरूर कर दें यार चैनल को, अगर एक बार पूरा वीडियो देखते हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। और मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूं कि बहुत ही जल्दी आपको वीडियो जो है वो सुबह मिल जाया करेगा। मोस्ट प्रॉब्ली कल से या परसों से आपको सुबह ही वीडियो जो है वो मिल जाया करेगा Current Affairs का, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। और बेल बटन को जरूर प्रेस कर दें क्योंकि आपको नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल जाया करेगा। और गाइस एक काम आपने जरूर करना है जो मैं आपको देता हूं कि 700 प्लस लाइक्स आपने देने हैं। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि ये आपके जनरल अवेयरनेस के सेक्शन को जरूर बूस्ट करेगा। और साथ ही साथ आपको ये मैं पर्सनल प्रॉमिस कर रहा हूं कि अगर आप वीडियोस को लगातार देख रहे हो और हमारे वीकली, मंथली और जो डेली सेक्शन है उसको अच्छे से पढ़ रहे हो, क्वेश्चन को रिवाइज कर रहे हो और पीडीएफ्स को पढ़ रहे हो, तो आपका 90% जो Current Affairs है वो बिल्कुल सही होगा एग्जाम में, क्योंकि 90% Current Affairs हमारे ही Current Affairs से तैयार होता है। इसलिए बहुत ही जरूरी है कि आप इनको जरूर देखें। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए। और खुश जरूर रहें क्योंकि हैप्पीनेस जो है वो आपको आपका जो सक्सेस है रेट वो डबल कर देता है। आपकी जो मेहनत है वो जितनी आप करोगे वो हैप्पीनेस से अपने आप ही क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। तो खुश रहें, लाइफ को ज़्यादा सीरियस ना लें और अपना ध्यान रखें।